नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, सहायक लाइनमैन, HSSC Staff Nurse और क्लर्क भर्ती के लिए फर्जीवाड़े को लेकर बड़ी खबर आ रही है और सीईटी की जो एडवर्टाइजमेंट है ग्रुप सी भर्तियों की, वो कब जारी होगी, चेयरमैन साहब ने क्या बयान दिया है, पूरी खबर देख लेते हैं साथियों। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हरियाणा का एकमात्र विश्वसनीय चैनल जिसके ऊपर सभी प्रकार की भर्तियों से रिलेटेड जानकारी रेगुलर प्रोवाइड करवाई जाती है। चलिए साथियों, अब देख लेते हैं। सहायक लाइनमैन भर्ती में 31 अभ्यर्थियों ने झूठे दावे पेश कर अतिरिक्त अंक लिए हैं, इनके ऊपर भी कार्रवाई होगी। घर में नौकरी या पात्र नहीं होते हुए भी झूठे शपथ पत्र दिए हैं। पूरी खबर देखना बहुत ज़रूरी है साथियों। अब एएलएम भर्ती में फर्जीवाड़ा सामने आया है। 1307 पदों के लिए हुई इस भर्ती में 31 अभ्यर्थियों ने झूठे शपथ पत्र देकर सामाजिक और आर्थिक आधार के अतिरिक्त अंक हासिल किए हैं। इस खुलासे के बाद एचएसएससी के पत्र पर खुफिया विभाग ने इन अभ्यर्थियों की जांच शुरू कर दी है। 14 मई को एएलएम भर्ती का अंतिम परिणाम जारी हुआ था। एक हज़ार चौहत्तर अभ्यर्थियों ने आर्थिक सामाजिक आधार के अंकों का दावा किया था। आयोग ने आर्थिक सामाजिक आधार के अंक लेने वाले सभी अभ्यर्थियों की सूची को सार्वजनिक किया था ताकि इनके दावे के बारे में किसी को आपत्ति हो वह आयोग को जानकारी दे सके। 31 अभ्यर्थियों के बारे में आयोग के पास शिकायतें पहुंची हैं। अब इन अभ्यर्थियों की खुफिया विभाग के कर्मचारियों ने घर पर जाकर जानकारी जुटा रहे हैं, यानी कि साथियों इनकी जानकारी जुटाई जा रही है। अगर ये कैंडिडेट फर्जी पाए जाते हैं तो इन कैंडिडेटों को बाहर किया जाएगा और जो वेटिंग वाले कैंडिडेट हैं उनको लिया जाएगा। स्टाफ नर्स भर्ती की बात करें तो स्टाफ नर्स भर्ती में गलत तरीके से हासिल किए अंक। इससे पहले स्वास्थ्य विभाग में 1608 स्टाफ नर्स पदों के लिए हुई भर्ती में भी गड़बड़ी सामने आ चुकी है। आयोग के पास शिकायतें आई हैं कि 77 अभ्यर्थियों के घरों में पहले से ही नौकरी है। इससे इनमें से 25 तो ऐसे हैं जो पहले से पीजीआई रोहतक में नौकरी लगी हुई है, लेकिन फिर भी उन्होंने झूठे शपथ पत्र देकर आर्थिक सामाजिक आधार के अंक हासिल किए हैं। तो साथियों, इसके अलावा अब क्लर्क और चेयरमैन साहब का बयान भी देख लेते हैं। क्लर्क भर्ती के बारे में अड़तालीस सौ अट्ठावन पदों के लिए हुई क्लर्क भर्ती में 10 फर्जी अभ्यर्थी पकड़े गए। आयोग ने हाईकोर्ट के आदेश के बाद दोबारा से अभ्यर्थियों की बायोमेट्रिक जांच कराई तो इक्कीस हज़ार में ग्यारह हज़ार अभ्यर्थी ही ग्यारह हज़ार अभ्यर्थी नहीं पहुंचे। आयोग का कहना है कि अभ्यर्थियों की पूरी जानकारी दस्तावेज तैयार कर लिए गए हैं। फर्जीवाड़ा करने वालों की शिकायतें पुलिस को दे दी जाएंगी।
ALM भर्ती में इकतीस अभ्यर्थियों पर शक है कि उन्होंने गलत तरीके से सामाजिक आर्थिक आधार पर अंक हासिल किए हैं। जांच कराई जा रही है। जांच में गलत पाए जाने वालों को चयन सूची से बाहर किया जाएगा और वेटिंग वालों को सिलेक्ट किया जाएगा, ये बात कही है चेयरमैन भोपाल सिंह जी खदरी ने। चलिए साथियों, अब देख लेते हैं ग्रुप सी भर्तियों की एडवर्टाइजमेंट के बारे में क्या बड़ी खबर आई है। ये देख सकते हैं साथियों, ग्रुप सी के तेईस हज़ार पदों को भरने की तैयारी चल रही है। आयोग के पास डिमांड पहुंच चुकी है ग्रुप सी भर्तियों की, तो ग्रुप डी भर्तियों की डिमांड अभी तक नहीं पहुंची है। आपको पता होगा ये बाईस हज़ार सात सौ के लगभग पद हैं साथियों, और जो श्रेणी है यानी कि कैटेगरी है वो 200 से ज़्यादा है, 207 या 208 के लगभग हैं साथियों। ये कन्फर्म हमने आपको पहले ही बता दिया है, वीडियो बनाकर आप जाकर देख सकते हैं। और साथियों, अब ये एडवर्टाइजमेंट क्यों नहीं जारी कर रहा है एचएसएससी? क्योंकि पहले तो ग्रुप सी की भर्तियों में जो क्वालिफिकेशन को लेकर सस्पेंस बना हुआ था उसके ऊपर ये अटकी हुई थी एडवर्टाइजमेंट, लेकिन अब क्यों नहीं जारी हो रही, तो इसका साथियों कारण देख लीजिए। फिलहाल भर्ती की प्रक्रिया मंद इसलिए है कि राज्य के अंदर नगर निकायों के चुनाव होने जा रहे हैं। कुल मिलाकर राज्य के विभिन्न विभागों के अंदर ग्रुप खाली ग्रुप सी अर्थात तृतीय श्रेणी पदों की डिमांड तैयार कर जल्द से जल्द सरकार द्वारा मांग की गई थी। इसी प्रकार से विभिन्न विभागों के अंदर ग्रुप डी के पदों की डिमांड भी राज्य के विभिन्न विभागों के द्वारा तैयार की जा रही है, यानी कि ग्रुप डी की जो डिमांड है वो भी जल्दी एचएसएससी के पास आ जाएगी। और हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को इन पदों को लेकर डिमांड मिलने के बाद अब विज्ञापन जारी किए जाने हैं। कुल मिलाकर स्थानीय निकाय चुनाव के कारण आचार संहिता आड़े आ रही है, यानी कि जो निकाय चुनाव के कारण आचार संहिता लगी हुई है उसी कारण फिलहाल एडवर्टाइजमेंट जारी नहीं हो सकती साथियों, वरना आयोग प्रक्रिया को तेज करने की तैयारी में है, यानी कि एचएसएससी तैयारी में है, लेकिन फिलहाल जो आचार संहिता लगी हुई है उसी कारण से आपकी एडवर्टाइजमेंट जारी नहीं की जा रही। बताया गया है कि सीईटी कराने के ठीक पहले हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग पदनाम विज्ञापित करने की तैयारी में है। ये बात साथियों शायद आपको पहले ही पता होगी कि एचएसएससी है वो जो एडवर्टाइजमेंट है वो पहले जारी होगी कि किन किन पदों के ऊपर और कौन कौन सी भर्ती वो आने वाली है, उसके बाद सीईटी का एग्ज़ाम होगा। और उस ये एडवर्टाइजमेंट जारी होने के बाद लगभग पंद्रह दिन का समय आपको सीईटी में ऑनलाइन करने के लिए भी दिया जाएगा, जिससे कि बाद में कोई कैंडिडेट ये ना कह सके कि मुझे ये नहीं पता था कि इस पद के लिए भर्ती आ रही है और मैं सीईटी देना चाहता था। इस संबंध में विशेषज्ञों और हरियाणा चुनाव आयुक्त से भी विचार मंथन चल रहा है। तो साथियों जल्दी ही मेरे हिसाब से 19 तारीख के जल्द बाद यानी कि 20 या 21 तारीख को ही आपकी एडवर्टाइजमेंट है वो जारी कर दी जाएगी। उससे पहले तो शायद ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि जो आचार संहिता लगी हुई है उसके कारण साथियों ये एडवर्टाइजमेंट जारी नहीं हो सकती। आपकी क्या राय है, ये पद देख सकते हैं साथियों। इसमें बयालीस सौ बावन ए एल एम के पद बताए गए हैं, फायर ऑपरेटर के, फायर ऑपरेटर और चालक के दो हज़ार तिरसठ पद हैं, ग्राम सचिवों, ग्राम सचिव आठ सौ बावन, जे ई सिविल पाँच सौ पैंतालीस। ये साथियों शायद सारी डिटेल हम आपको पहले ही प्रोवाइड करवा चुके हैं इन सारे पदों की। आप पीछे के वीडियो जाकर देख सकते हैं और अगर रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता भी होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।